Hello students, welcome to इस क्लास। आज की क्लास में हम लोग जानेंगे class 11 chapter 1 physical world से अपने आखिरी topics unification of forces and nature of physical law. तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं क्विक revision से, क्योंकि ये आज का जो लेक्चर है वो हमारा क्या है, लास्ट लेक्चर है। तो इससे पहले जो जो टॉपिक्स हमने पढ़े थे एक बार उसका देख लेते हैं कि अगर मैं उसका नाम लेते जाऊंगा, अगर आपको याद आता है तो बहुत अच्छी बात है कि उस टॉपिक में क्या-क्या बातें थी, अगर नहीं याद आता है तो इसका मतलब कि आपको एक बार उस टॉपिक को रिवाइज करने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि what is physics, physics क्या है। फिर उसके बाद हमने पढ़ा था कि what is science, science क्या है, साइंटिफिक मेथड्स क्या होते हैं, किस तरीके से उसमें काम होते हैं, क्या-क्या प्रोसेसेस होते हैं, उसको हमने जाना था। फिर उसके बाद हमने जाना था कि क्या है scope and excitement of physics, क्या-क्या उससे स्कोप निकलता है और कैसे एक्साइटमेंट आता है किसी भी physics के लॉ को जानने में, किसी भी physics के लॉ को, अ, डिस्कवर करने में। फिर उसके बाद हमने जाना था कि फंडामेंटल फोर्सेज ऑफ नेचर, तो फंडामेंटल फोर्सेज ऑफ नेचर में हमने जाना ग्रेविटेशनल फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में भी हमने क्या जाना था कि एक तरीके से इलेक्ट्रोस्टैटिक को भी जाना, वो क्या था हमारा क्लास ट्वेल्थ का टॉपिक था, तो उसको भी हमने इसमें समझा कि किस तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से कनेक्टेड है। फिर इसके बाद हमने जाना था कि क्या है weak nuclear force, strong nuclear force, ये सारी चीज़ें अब तक हमने जानी। तो आज के क्लास में हम लोग जानेंगे टुवर्ड्स unification of forces. तो unification का क्या मतलब है? unification का मतलब होता है एकीकरण, यानी कि किसी भी दो फोर्सेस को एक लॉ के साथ यूज कर लेना, तो वो क्या कहलाता है, unification of forces. तो इसके कुछ एग्जांपल्स आपके ncert में गिवन दे रखे हैं, तो वहां से मैं एक एग्जांपल लेता हूं, आपको समझाता हूं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि unification of forces में हो क्या रहा है आखिर। तो unification फोर्सेस में सबसे पहला एग्जांपल मैं ले लेता हूं आइजैक न्यूटन का, जो कि उन्होंने 1687 में बताया था कि अगर कोई भी दो फोर्सेस हैं, जैसे कि मास और एनर्जी को जब क्या किया, इक्विवेलेंस किया, उसको इक्विवेलेंस करने के बाद जब उन्होंने क्या किया, उसको यूनिफाइड किया, तो वहाँ से जो उसके, अ, फोर्सेस थे और उसके बाद जो उसके टाइम स्पेस था, उन सारी चीज़ों को एक किया गया। तो उसमें उन्होंने क्या बताया, अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ग्रेविटेशन के थ्रू थ्योरी, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में उन्होंने इस बात, इस सारी चीज़ों को एक किया। तो यानी कि किसी भी एक लॉ पर, जैसे इसमें क्या बात की, ग्रेविटेशन यानी मास और एनर्जी से ग्रेविटेशन से कनेक्ट किया उन्होंने, ग्रेविटेशनल लॉ से उसको कनेक्ट किया। मास अलग है और एनर्जी अलग है, दोनों क्या है, अलग-अलग क्या है हमारे सिस्टम्स हैं, उनको एक मिलाया, एक फॉर्मूले में लाया, एक लॉ में लाया, तो वो क्या कहलाया हमारा, unification कहलाया। क्लियर। इसके बाद अगर इसमें अगर कोई डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट में हमें पूछ सकते हैं। फिर इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने फिजिकल लॉ पर, यानी कि nature of physical law. इसमें क्या कह रहा है, physical लॉ होता क्या है। तो physical लॉ को समझने के लिए आप देखिए कि physical लॉ कहना क्या चाहता है। physical लॉ कहना चाहता है कि किसी भी किसी भी प्रोसेस को जो आपके आसपास हो रहा है उसको किसी एक ऐसे टर्म में आप उसको रखिए जो सबको समझने में आसानी हो। सबको समझने में आसानी हो का क्या मतलब है कि पूरे यूनिवर्स में, पूरे यूनिवर्स में, यानी कि अगर आप यहाँ पर हैं, आप अपने आसपास के लोगों को नॉर्मल लैंग्वेज में समझा सकते हैं, पर अगर कोई दूसरे कंट्री का है या फिर किसी, अ, पूरे यूनिवर्स की अगर बात करें, पूरे यूनिवर्स की बात करें तो कौन सी ऐसी लैंग्वेज रहेगी कि उसको आप कोई भी एक ऐसा जो लॉ है उसको समझा सकें। तो उस लैंग्वेज में आती है हमारी मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स के टर्म पर जब आप उसको समझाते हैं तो वो क्या होता है, आपका प्रूव हो जाता है, आपका साइंटिफिकली प्रूव हो जाता है कि ये जो आप बता रहे हैं, जो भी फिजिकल, अ, फोर्सेस हैं नेचर के थ्रू, वो क्या होते हैं यहाँ पर क्लियर हो जाते हैं मैथमेटिक्स के थ्रू। मैथमेटिक्स के थ्रू ही क्या होता है कि पूरे यूनिवर्स में आप एक ही चीज़ को समझा सकते हैं। यही एक लैंग्वेज है जिससे आप पूरे सबको समझा सकते हैं, पूरे सिस्टम को समझा सकते हैं कि किस तरीके से इसमें चीज़ें वर्क कर रही हैं। तो ये क्या था हमारा फिजिकल लॉ था, फिजिकल लॉ के थ्रू, ठीक है। अब इसमें क्या आता है, अब इसके अंदर आता है हमारा कंजर्वेशन ऑफ लॉ। तो अब बात कर लेते हैं हम लोग कंजर्वेशन ऑफ लॉ की, यानी कि इसमें क्या हो रहा है कि कोई भी अगर फिजिक्स का प्रोसेस अप्लाई हो रहा होता है तो आप जानते हैं कि उसमें कोई ना कोई डिफरेंट तरीके फोर्सेज अप्लाई हो रहे होते हैं। कोई भी अगर फिजिक्स का प्रोसेस हो रहा है तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फोर्सेज भी होते हैं। तो उसमें क्या होता है, सम फिजिकल क्वांटिटीज़ भी अप्लाई हो रही होती हैं। जो फिजिकल क्वांटिटीज़ अप्लाई हो रही होती हैं वो क्या होती हैं, टाइम के साथ चेंज नहीं होती हैं, यानी कि वो कैसे रहती हैं, कांस्टेंट वैसी बनी रहती हैं। तो इन क्वांटिटीज़ को क्या कहते हैं हम लोग, कंजर्व क्वांटिटीज़ कहते हैं। और इन क्वांटिटीज़ को जो लॉ गवर्न करता है उस लॉ को हम लोग क्या कहते हैं, लॉ ऑफ कंजर्वेशन कहते हैं। अब इस लॉ ऑफ कंजर्वेशन में हमारे चैप्टर में फोर लॉज दिए हुए हैं जिनको हम लोग आज की क्लास में जानेंगे। तो उसमें सबसे पहला लॉ क्या है हमारा, law of conservation of energy. दूसरा क्या है हमारा, law of conservation of linear momentum. तीसरा क्या है हमारा, law of conservation of angular momentum. और फोर्थ क्या है हमारा, law of conservation of charge. तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं law of conservation of energy. Law of conservation of energy में क्या बताया गया है, law of conservation of energy में ये बताया गया कि एनर्जी, एनर्जी क्या एक ऊर्जा है। और आप लोग जानिए कि एनर्जी अगर किसी भी, किसी भी फॉर्म में अगर यूज हो रही है तो वो क्या होगी, कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होगी, वो कभी भी क्रिएट नहीं होगी। तो यही चीज़ इसमें बताई गई कि law of conservation of energy में कि जो एनर्जी है वो क्या हो रही है, कंजर्व हो रही है। कैसे कंजर्व हो रही है, अब इसको भी हम लोग इसमें जानेंगे। इसमें क्या कह रहा है कि अगर कोई भी एनर्जी है वो neither be created nor be destroyed, it's simply transfer from one form to another. यानी कि क्या हो रहा है कि जो एनर्जी है वो सिर्फ और सिर्फ ट्रांसफर हो रही है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। यानी कि अगर आप खाना खाते हैं, आपके शरीर में एनर्जी बनती है, फॉर्म होती है एनर्जी, वो एनर्जी कहाँ से आ रही है, फूड से आ रही है, फूड से एनर्जी मिल रही है, एनर्जी से आप कोई वर्क कर रहे हैं तो वो एनर्जी क्या हो रही है, ट्रांसफर हो रही है। फूड से आपके अंदर ट्रांसफर हुई और फिर आपके अंदर से किसी वर्क में ट्रांसफर हुई, उस वर्क से कोई ना कोई आउटपुट, आउटपुट मिला, उस आउटपुट में एनर्जी ट्रांसफर हुई, तो यानी क्या हो रही है एनर्जी, सिर्फ और सिर्फ ट्रांसफर हो रही है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में, वो कभी भी क्रिएट नहीं हो रही है, वो कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं हो रही है, वो सिर्फ और सिर्फ सिंपली ट्रांसफर हो रही है। इसका एक एग्जाम्पल ले सकते हैं और हम लोग इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं कि जैसे कोई भी बॉल है, कोई भी बॉल है किसी बिल्डिंग से गिर रही है, आ, आ, इसके पहले की क्लासेस में आपने इस तरीके के काफ़ी क्वेश्चंस भी देखे होंगे और इसलिए इसको समझना आपके लिए आसान रहेगा। जैसे कोई भी बॉल गिर रही है तो उस पर क्या है, पोटेंशियल एनर्जी अप्लाई हो रही है, तो जैसे जैसे बॉल नीचे आ रही है आप जान रहे हैं उसमें क्या अप्लाई होने लग जाएगा, काइनेटिक एनर्जी अप्लाई होने लग जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी, जब इसके बाद हम लोग बात करेंगे इसके टोटल मैकेनिकल एनर्जी की बात करेंगे, यानी कि kinetic energy plus potential energy, तो यहाँ पर क्या होगा, तो इसका जो पूरा सिस्टम रहेगा यानी कि जो इसका आइसोलेटेड सिस्टम रहेगा वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, यानी कि उसमें कोई भी फॉर्म, कोई भी चीज़ चेंज नहीं होगी, वो क्या रहेगा, कांस्टेंट बना रहेगा, या फिर आप कह सकते हैं वो क्या रहेगा, जीरो रहेगा, जब तक उसमें कोई वैल्यू पुट नहीं की जाएगी। जैसे वैल्यू पुट की जाएगी तो वो उस तरीके का फॉर्म अलग-अलग बन जाएगा। तो इसके जैसे हम लोग और क्या कह सकते हैं कि आप ये देखिए कि कोई भी अगर एनर्जी है वो क्या हो रही है, सिंपली ट्रांसफ़र हो रही है और कोई बात इसमें नहीं है। और अगर आपको याद ना हो तो मैं एक बार याद दिला देना चाहता हूँ, या फिर एक कह सकते हैं कि आप एक बार आपका रिवीजन हो जाएगा कि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला है M G H, mass, gravity and height. Gravity क्या है हमारी 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और उसके बाद हमारी क्या है, हमारी काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्या है, half M V square, half M से मास और वी से वेलोसिटी। अगर आपको याद था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो एक बार आपका रिवीजन हो गया है। अब इसके बाद हम लोग जान लेते हैं कि आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है, क्योंकि आ, इस, इसमें भी मैंने बात की आइसोलेटेड सिस्टम में, तो ये आपका डाउट बन सकता है कि ये कौन सा वर्ड है, ये कौन सा टर्म है, इसमें इसमें क्या बात हो रही है, और आगे भी इसकी बात होती रहेगी, तो इसको आप जान लीजिए कि आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है। यानी कि जब भी कोई दो फोर्सेस को क्या किया जाए, असेंबली की जाए, यानी कि दो फोर्सेस या फिर कह सकते हैं कि दो पार्टिकल्स या दो बॉडीज की जब असेंबली होती है और उस पर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा होता, जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा होता है तो उस पूरे सिस्टम को हम लोग क्या कहते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम। क्या कहते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम। क्लियर। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने law of conservation of linear momentum पे। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं law of conservation of linear momentum. तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि जब भी कोई भी एक्सटर्नल फोर्स, यानी कि किसी भी सिस्टम पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा होता है, तो एट दैट टाइम वहाँ पर क्या होता है, law of conservation of linear momentum apply हो रहा होता है। इसके, इसको समझने के लिए एग्जाम्पल का हम लोग हेल्प लेते हैं। तो एग्जाम्पल में क्या ले सकते हैं, जैसे कोई गन है, तो गन जब तक फायर नहीं हुई, जब उसमें बुलेट लोड की गई है पर उसमें कोई भी फायर अभी उसको नहीं किया गया है, तो एट दैट टाइम उसका क्या रहेगा, जो इनिशियल मोमेंटम रहेगा वो क्या रहेगा हमारा, जीरो रहेगा। पर जब गन को ट्रिगर किया जाता है, फिर जब उसको फायर किया जाता है, तो जो बुलेट होती है काफ़ी लार्ज वेलोसिटी से क्या जाती है, फॉरवर्ड आगे की ओर बढ़ती है।
और जो हमारी जो गन होती है वो किस तरफ जाती है, सच ए स्मॉल वेलोसिटी के साथ वो बैकवर्ड होती है, ठीक है। तो एट दैट टाइम जो हमारा जो फाइनल मोमेंटम होता है, जो फाइनल मोमेंटम होता है वो क्या हो जाता है, ज़ीरो हो जाता है। तो वहाँ से हमें क्या पता चलता है, जो हमारा जो linear momentum है, यानी कि उसका क्या कहने का मतलब है, स्ट्रेट लाइन में, स्ट्रेट लाइन में, यानी कि अगर वो पहले रेस्ट में था तो वो इसी, उसी तरीके से फिर दोबारा क्या हो गया है, रेस्ट में हो गया है। वहाँ पर जो मोमेंटम था वो क्या रहा, हमारा ज़ीरो रहा। क्लियर। अब इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, law of conservation of angular momentum. अब हम लोग जान लेते हैं law of conservation of angular momentum के बारे में। तो इसमें क्या होता है, जैसे आप जान रहे हैं कि किसकी बात हो रही है, angular momentum, यानी कि कोई भी क्या है ऑब्जेक्ट है, अगर वो, वो क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, वो क्या कर रहा है, घूम रहा है। जैसे आपने लीनियर में जाना था, स्ट्रेट लाइन थी, वैसे ही एंगुलर में क्या हो रहा है, रोटेशन से रिलेटेड सारी बातें इसमें हो रही हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट है वो अपने एक्सिस पे क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, अपने एक्सिस पे रोटेट कर रहा है, तो उसके पास क्या हो गया, रोटेशनल इनर्शिया हो गई। रोटेशनल इनर्शिया हो गई तो उसको हम लोग क्या कह सकते हैं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जो कि एसोसिएटेड है मोमेंटम से, और उसको हम लोग क्या कह रहे हैं, angular momentum कह रहे हैं। क्लियर। अब इसमें इनर्शिया की बात आ गई। अगर आप इनर्शिया जान रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप इनर्शिया नहीं जान रहे हैं तो मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूं कि हमारा न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन क्या था, या फिर कह सकते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन क्या था। तो उसमें बात हो रही थी कि इनर्शिया की, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है तो वो मोशन में ही रहना चाहता है। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई होती है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो अगर रोटेट कर रहा है तो वो रोटेट ही करते रहना चाहता है। अगर इसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं होता, या फिर कह सकते हैं कोई भी एक्सटर्नल फोर्स, अ, या फिर कोई एक्सटर्नल टॉर्क इस पर नहीं एक्ट होता है इसके सिस्टम पर, तो जो इसका angular momentum है वो क्या रहता है, हमारा कांस्टेंट रहता है। तो angular momentum का एक फॉर्मूला भी दिया हुआ है जो कि आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने में हेल्प करेगा। तो उसका फॉर्मूला क्या है कि L is equal to I omega. L क्या है हमारा angular momentum है, आई क्या है हमारा इनिशियल मोमेंटम है, और जो ओमेगा है यानी कि जो W की तरह है पर उसका जो W है वो थोड़ा इनवर्ड हो रखा है, उसको हम लोग ओमेगा कहते हैं, वो क्या है हमारा एंगुलर स्पीड। इसका एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं टॉर्नेडो से। टॉर्नेडो क्योंकि देखिए इसमें रोटेशन की बात हो रही है, तो इसमें हम लोग क्या ले सकते हैं, टॉर्नेडो। टॉर्नेडो आप जाने से गोल गोल घूमता है, काफ़ी उसमें, अ, हॉट एयर रहती है और उसकी एयर क्या रहती है, अपसाइड डाउन हो रही होती है। जो उसका इनिशियल मोमेंटम होता है वो इंक्रीज कर रहा होता है, जिससे उसका जो angular momentum हो वो क्या कर सके, डिक्रीज कर सके। इस प्रोसेस में क्या होता है, ये पूरा हमारा क्या किस पे कहलाता है, conservation of angular momentum पर। अब हम लोग बात करते हैं law of conservation of, uh, charge की, यानी कि अब हम लोग किसकी बात करेंगे, चार्ज। अब चार्ज में किसकी बात कर सकते हैं हम लोग, इलेक्ट्रिक चार्ज की बात कर लेते हैं। तो इलेक्ट्रिक चार्ज में क्या होता है कि कोई भी चार्ज क्या है वो नॉट be created not be destroyed, वो क्या हो रहा है, सिर्फ सिंपली ट्रांसफर हो रहा है। यानी कि जैसे कि हमारी एनर्जी ट्रांसफर हो रही थी, सेम वैसे ही हमारा जो चार्ज है वो भी ट्रांसफर हो रहा है वन फॉर्म ऑफ to another form, यानी कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में क्या हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ ट्रांसफर हो रहा है। इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, इसके पहले भी इस एग्जाम्पल को आप जानते हैं, अब मैं बताऊंगा तो आप फिर से एक बार आपका revision भी हो जाएगा और इससे आप कनेक्ट कर सकेंगे, यानी कि law of conservation of, uh, charge से आप इसको कनेक्ट कर सकेंगे। वो एग्जाम्पल क्या है हमारा, रॉड का और सिल्क क्लॉथ का है। आपको याद ही आ गया होगा कि रॉड को और सिल्क क्लॉथ को जब हम लोग रब करते हैं तो उसमें क्या होते हैं, चार्ज बन जाते हैं। वो चार्ज कैसे बन रहे होते हैं, क्योंकि जब उसको आप रॉड, रॉड को क्या करते हैं, सिल्क क्लॉथ से रब कर रहे होते हैं तो आप उस पर वर्क करते हैं तो एनर्जी जो है आपकी उसमें ट्रांसफ़र होती है जो चार्ज के फॉर्म में बनती है। फिर जब रॉड को आप किसी पेपर के पास जाते हैं तो वहाँ से जो चार्ज है वो ट्रांसफ़र होता है उस पेपर में, वो पेपर उस रॉड की तरफ क्या होता है, अट्रैक्ट होता है। तो ये क्या है, पूरा प्रोसेस एनर्जी का है, चार्ज का है। तो इसमें क्या होता है, ये ट्रांसफ़र होती है, सिर्फ कहीं भी डिस्ट्रॉय नहीं होती, कहीं भी क्रिएट नहीं होती, सिर्फ एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म तक सिंपली क्या हो रही होती है, ट्रांसफ़र होती है। तो अब हम लोग जान लेते हैं relationship between law of conservation and symmetries in nature. Symmetries in nature का कहने का क्या मतलब है, सिमिलैरिटीज़ की बात हो रही है। सिंपल भाषा में अगर बात की जाए तो यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, सिमिलैरिटीज़ की, यानी कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन में और नेचर में क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ है, इसके बीच में हमको क्या बताना है, रिलेशन बताना है। तो यहाँ पे तीन चीज़ों से रिलेशन यहाँ पर बताया जा सकता है, जो कि क्या है हमारा स्पेस, टाइम और डायरेक्शन। स्पेस, टाइम और डायरेक्शन अगर ये आपको भूल भी जाता है तो आप इसको याद कर सकते हैं S T D. S T D calls होती है ना, तो उससे आप इसको याद कर सकते हैं कि एस टी डी कॉल से हमारा क्या था, यहाँ पर रिलेशन निकल रहा था। क्या रिलेशन निकल रहा था, स्पेस का, टाइम का और डायरेक्शन का। अब इसमें हम लोग सबसे पहले चलते हैं कि स्पेस में किस तरीके से रिलेशन निकल रहा है हमारे लॉ ऑफ कंजर्वेशन में। तो स्पेस यानी कि अगर जैसे इसके पहले का जो हम लोग क्या किए थे, एक एग्जाम्पल देखे थे चार्ज का, चार्ज का एग्जाम्पल देखे थे, तो उसमें क्या कोई भी जो एक्सपेरिमेंट हम लोग परफॉर्म कर रहे थे, अगर वो एक्सपेरिमेंट हम लोग कहीं पर भी परफॉर्म करें, कहीं पे भी परफॉर्म करें, यहाँ पर परफॉर्म करें, कहीं और परफॉर्म करें, तो उसमें क्या कोई चेंज आएगा, क्या उसके रिजल्ट में कोई चेंज आएगा? कोई चेंज नहीं आएगा। तो यानी कि वहाँ पर क्या अप्लाई हो रहा है, वहाँ पर अप्लाई हो रहा है हमारा, देखिए अभी मैंने एग्जाम्पल से, किस एग्जाम्पल से मैंने उसको रिलेट कराया, conservation of energy से कराया। तो जो कि एनर्जी और चार्ज में सेम ही चीज़ परफॉर्म हो रही थी, neither be created nor be destroyed. तो यहाँ पर आप बता सकते हैं कि जो हमारा स्पेस का टाइम है, यानी कि जो स्पेस से रिलेटेड चीज़ें हैं वो किससे डिनोट कर रही हैं, फिर किससे सिमिलर हो रही हैं हमारे conservation of energy से, यानी कि law of conservation of energy से सिमिलरिटीज यहाँ पर शो हो रही हैं। ये तो हो गया हमारा स्पेस का। अब हम लोग बात आती है टाइम की। अब टाइम में भी अगर आप देखना चाहें तो यही सेम एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, सेम एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि आज जो एक्सपेरिमेंट आपने ये किया रॉड और सिल्क क्लॉथ वाला, अगर यही एग्जाम्पल आप दो, तीन या चार साल बाद, यानी कि हर साल अगर आप ये एग्जाम्पल उसी सेम जगह पर उसी सेम टाइम में करते हैं अगर, तो क्या उसमें कोई, उसके रिजल्ट में कोई चेंज आने वाला है? कोई चेंज नहीं आएगा।
कोई भी चेंज नहीं आएगा। वो जो जैसे वो आज परफॉर्म हो रहा है वैसे ही 10 साल बाद, 5 साल बाद, 2 साल बाद या 6 महीने बाद भी वैसे ही वही उसका रिजल्ट निकलेगा। तो यानी कि वहाँ पर कोई भी चेंज नहीं आया। तो यहाँ पर जब कोई भी चेंज नहीं आ रहा तो आप देख रहे हैं कि इसमें जो कोई भी चेंज ना आने वाला कौन सा हमारा लॉ है, law of conservation of linear momentum. तो वो क्या रहता है कि स्ट्रेट लाइन, यानी आज इधर परफॉर्म किया, उधर परफॉर्म किया, कहीं भी परफॉर्म किया, उसमें क्या रहा, लीनियर रहा, वो उसमें कोई भी चेंज नहीं आया। ठीक है, अब इसके बाद हम लोग बात आते हैं किस पे, डायरेक्शन की। तो आप यूनिवर्स में देखेंगे, आप यूनिवर्स में देखेंगे कोई भी ऐसी प्रिफर्ड डायरेक्शन नहीं है जहां से आप angular momentum को राइज कर सकते हैं। यानी कि angular momentum क्या कहीं भी, भी ऐसे रोटेट हो रहा है, कहीं भी फॉर्म हो रहा है। तो आप देख रहे हैं यूनिवर्स में भी हमारी अर्थ है, सन है, या फिर आप देखेंगे कई भी ऐसे अदर, अदर प्लैनेट्स हैं, या फिर कोई भी बॉडी है, तो कहीं ना कहीं ये क्या है हमारा angular momentum परफॉर्म हो रहा होता है। तो ये क्या है हमारा डायरेक्शन, कोई भी ऐसी कोई प्रिफर्ड डायरेक्शन नहीं हो, हर जगह angular momentum हो सकता है। तो किससे रिलेट करके सिंपली ये हमारे किससे आ गया, law of conservation of angular momentum से रिलेट करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इन रिलेशनशिप आप बताइए किसके किसके बीच, लॉ ऑफ कंजर्वेशन के बीच, और आप बताइए कि सिमेट्रीज ऑफ नेचर या सिमेट्रीज इन नेचर, तो आपके पास क्या रहेगा, S T D. S T D से आपको याद आ जाएगा कि ये क्या है सिमिलरिटीज आपको इसमें बतानी। क्लियर? अगर इस वीडियो का कोई भी पार्ट आपको पसंद आया हो तो इसको आप लाइक करिएगा, और अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो एक बार आप ncert को ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि ये क्या है हमारा लास्ट लेक्चर है, और इसके पहले अगर आपको कोई डाउट आता है तो एक बार आप ncert पढ़ लीजिएगा, फिर उसके बाद आप वीडियो लेक्चर को देखिएगा, और अगर कोई डाउट आता है तो आप ज़रूर कमेंट में पूछिएगा। हमारा पूरा का पूरा ट्राई रहता है कि जितने भी comments हैं सभी comments का रिप्लाई दिया जाए। Thank you.